ये वीडियो उन फ्रेशर्स के लिए है जो सेल्स में एंट्री करना चाहते हैं और इंटरव्यू के लिए जाते हैं, लेकिन उन्हें रिजेक्शन मिलती है क्योंकि उनके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं होता, ऐसा उनको लगता है। आज मैं कुछ ऐसे टिप्स बताऊँगा न्यू और फ्रेशर के लिए, या सिक्स मंथ से एक साल जो भी काम कर चुके हैं वो सभी लोग ये गलतियाँ करते हैं। हम लोग हजारों लोगों का इंटरव्यू लेते हैं, कई सारी कंपनियों में काम किया है, अलग-अलग पोजीशन के लिए काफी सारे इंटरव्यू लिए हैं और इंटरव्यू देखे भी हैं, इंटरव्यू दिए भी हैं। तो ये गलतियाँ जो हम शुरुआत में करते थे, मैं नहीं चाहता कि आप करें, क्योंकि एक इंटरव्यू के लिए कॉल आना और फिर कॉल के लिए पहले इंटरव्यू के लिए बुलावा आना बहुत बड़ी बात होती है। महीने में एक से दो ही ऐसी, ऐसी अपॉर्चुनिटी आपके पास आती है और वो भी मिस हो जाए तो आपके लिए बहुत ही ज्यादा हानिकारक है, आपकी सेहत के लिए भी और आपके करियर के लिए भी। ये टिप्स उन लोगों के लिए हैं। अगर आपके नजर में भी कोई ऐसा बंदा है तो आप ये वीडियो पूरा देखिए और उसको बताइए, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम लोग देखो, जब भी हम इंटरव्यू लेते हैं फ्रेशर्स का या किसी भी स्टार्टिंग पोजीशन का, तो कोई भी अगर एचआर इंटरव्यू के लिए उस वैकेंसी को निकालता है, मालिक उस वैकेंसी को निकालता है या मैनेजर उस वैकेंसी के बारे में सोचता है, तो वो ये सोच के चलता है कि ये जॉब फ्रेशर्स के लिए है, यानी कि हम फ्रेशर्स को भी रख सकते हैं, नए लोग, छह महीने पुराने, एक साल पुराने लोगों के लिए हम प्रायोरिटी रख के चलेंगे। हमें ऐसे लोग चाहिए जो बिल्कुल फ्रेशर हो, थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस हो, उसी के लिए वो पोजीशन बनाई जाती है। तो अगर कहीं भी लिखा है कि फ्रेशर्स कैन ऑल्सो अप्लाई, यानी फ्रेशर्स भी अप्लाई कर सकते हैं, तो कहीं ना कहीं 50% उनका उसमें सीट रिजर्व है, उनके लिए प्रायोरिटी है। तो आप उल्टा क्यों नहीं सोचते? आपको उल्टा सोचना है कि आखिर एचआर एक्सपीरियंस को भी बुला रहा है और फ्रेशर्स को भी बुला रहा है, तो जब एक्सपीरियंस को हमसे ज्यादा नॉलेज है तो वो उन्हें ही सेलेक्ट करेगा, फिर वो हमें क्यों बुला रहा है? कभी आपने ऐसा उल्टा क्वेश्चन नहीं सोचा है। मार्केट में, सेल्स मार्केट में या किसी भी जॉब लाइन में हमेशा उल्टा क्वेश्चन अपने दिमाग से करना चाहिए, क्योंकि कहीं भी अगर फ्रेशर्स को बुलाया जा रहा है इसका मतलब है कि वो जॉब एक फ्रेशर्स को मिल सकती है, यानी कि आपकी नॉलेज होना उस मार्केट की कोई भी जरूरत नहीं है। तो आखिर वो क्या चीज देखेंगे? तो यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए पहले। अगर वहाँ पर केवल फ्रेशर्स को बुलाया गया है तो आपका 100% कॉन्सेप्ट क्लियर है कि वहाँ पर किसी एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट नहीं है, वो कुछ और देखेंगे जो कि मैं इस वीडियो में आगे बताऊँगा। अगर वहाँ पर फ्रेशर्स और एक्सपीरियंस को बुलाया है तो वो कुछ और ज्यादा देखेंगे और थोड़ा बहुत आपकी नॉलेज चेक करेंगे कि उस मार्केट की आपकी नॉलेज है या नहीं है, क्योंकि वहाँ पर एक्सपीरियंस लोग भी आएँगे। तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए। अब हम दूसरे पहलू के बारे में सोचते हैं कि आखिर वो क्या चीज देखना चाहते हैं। तो जैसा कि पोजीशन है, कंपनी है, पहले ये देख लीजिए कंपनी किस तरीके की है। छोटी कंपनी है, न्यू लॉन्च कंपनी है, मिडिल कंपनी है या बड़ी एमएनसी कंपनी है, ठीक है। तो वहाँ पर, वहाँ से आप आगे की तैयारी कर पाएँगे। कैसे, अभी मैं बताऊँगा। तो ये एक कंपनी का कैटेगरी आप डिवाइड कर लीजिए। फिर जॉब क्या है, जॉब क्या है, क्या कोई मक्खन वाली जॉब है, अच्छी जॉब है, क्या कोई हार्ड वर्किंग वाली जॉब है, क्या कोई स्मार्ट वर्किंग वाली जॉब है। आप इस जॉब के बारे में सोचिए, उस जॉब के बारे में सर्च कीजिए कि आखिर उसमें करते क्या हैं लोग, किस तरह की जॉब है, क्या बल्क हायरिंग वाली जॉब है, क्या एक दो पोजीशन वाली जॉब है, यानी उसकी कंपनी ने दो चार ही पोजीशन निकाली है, क्या ज्यादा पोजीशन निकाली है, बल्क हायरिंग है, ये कैसे, ये चीज आप कॉन्सेप्ट अपना क्लियर कर लीजिए। अब मैं बताता हूँ क्या होता है। अगर कहीं भी एक से लेके पाँच वैकेंसी है, एक से लेके पाँच पोजीशन है, सेम टू सेम, अलग अलग लोकेशन के लिए, एक ही लोकेशन के लिए, तो आप ये मान के चलिए एचआर आपकी पर्सनैलिटी को देखेगा। पर्सनैलिटी का मतलब बॉडी बिल्डर नहीं होता, पर्सनैलिटी का मतलब मॉडल नहीं होता। वहाँ पर आपको मॉडलिंग कराने के लिए नहीं बुलाया जा रहा। पर्सनैलिटी का मतलब होता है आप दुबले पतले हैं, मोटे हैं, मैं कह रहा हूँ आपका रंग कैसा भी हो, वो पर्सनालिटी वाइज ऐसे देखते हैं। कोई भी जॉब में इस तरह से देखता है कि आपका पहनावा क्या है, आप कपड़े पहनने का आपका तरीका क्या है, आपके शेविंग है या नहीं है, या आपने दाढ़ी भी रख रखी है तो उसकी कटिंग अच्छी तरीके से करा रखी है मार्केट के हिसाब से कि नहीं, आप हाइजीन मेंटेन करते हैं कि नहीं, यानी साफ सुथरे नेल नाखून कटे हुए, बाल अच्छी तरीके से कटे हुए, बाल बड़े हों लेकिन अच्छी तरीके से कटे हुए हों, नीट एंड क्लीन तरीके से, ठीक है, आपकी खत कटी हुई हो, सही बनी हुई हो, दाढ़ी अगर आप रखते हैं तो दाढ़ी की अच्छी कटिंग हो। जैसे पंजाब है, हिमाचल है, वो जो रीजन है वहाँ पर दाढ़ी रखना अलाउ है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वही मैनेजर अगर वो यूपी, बिहार, दिल्ली में आते हैं तो दाढ़ी रखना अलाउ नहीं करते किसी को। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अलाउ कर देंगे तो वो लोग मेंटेन नहीं कर पाएँगे, और वो लोग प्रॉपर, उनका एक कल्चर है तो वो लोग दाढ़ी रखते हैं लेकिन उसको प्रॉपर मेंटेन करके चलते हैं। हर तीसरे दिन में वो अच्छी कटिंग करते हैं, ट्रिम करते हैं, कटिंग अच्छी करते हैं, साफ सुथरे रखते हैं, ठीक है। सो ये सारी सोच चलती है। तो सबसे पहले आपकी पर्सनैलिटी देखी जाएगी, ड्रेसिंग स्टाइल से लेके हाइजीन तक, और आपका पहनावा कैसा है। एक आदमी ने पैंट शर्ट, ब्लैक जूते पहन रखे हैं और दूसरे ने भी वही पहन रखे हैं, लेकिन दोनों में बहुत अंतर होगा। एक ने बहुत अपनी, अपने शरीर को ध्यान में रखते हुए एकदम मतलब नॉर्मल फिटिंग में पहन रखा है, रेगुलर फिटिंग में पहन रखा, और एक ने बिल्कुल स्लिम फिट पहन रखा है।
जो पैंट है पूरी चिपकी हुई है नीचे से, थोड़ी सी ऊपर उठी हुई है, और एक ने बहुत लूज पहन रखा है। तो किसका सिलेक्शन होगा? जिसने रेगुलर शेप में पहनी हुई है, ना बहुत उसकी ढीले हैं कपड़े, ना बहुत टाइट है। ठीक है, कई लोग जूते मैचिंग के नहीं पहनते हैं, उसमें से हल्का हल्का रेड वाला पहन लिया या स्पोर्टी ब्लैक पहन लिया। तो एक पर्सनैलिटी में ये सारी चीजें चेक की जाएँगी। पहली चीज ये ध्यान रखिए, और ये चीज किसी भी इंटरव्यू के लिए, आपके जीवन के लिए है। जीवन में कोई भी इंटरव्यू होगा, किसी से मीटिंग करने जाते हैं, बिजनेस मीटिंग है, कुछ भी अपना प्रोडक्ट बेचने जाते हैं, तो ये आपको मेंटेन करके चलना है। तो पहली चीज ये चेक हो जाती है। दूसरी चीज जो चेक होती है वो आपका जब मुँह आप खोलते हैं, यानी कि इसको कम्युनिकेशन कह लीजिए, कम्युनिकेशन के साथ साथ आपके टीथ, आपके मुँह से दुर्गंध तो नहीं आ रही है, आपके बॉडी से कोई आ, मतलब ऑर्डर जैसे महक तो नहीं आ रही है वैसी जो दूसरे को असहज कर सके। आप डीओ का इस्तेमाल करिए, लेकिन इंटरव्यू में डीओ का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बहुत ही ऐसा माइल्ड, बहुत हल्की खुशबू, ऐसा नहीं है बहुत तेज जो दूसरे की नाक में लगे। तो ये सारी चीज देखी जाती है। कम्युनिकेशन देखा जाता है कि आपके बोलने का तरीका क्या है, आपको वो काम आता है नहीं आता। बोलने का जो तरीका है बच्चे बचपन से ही सीखना स्टार्ट कर देते हैं। तो आपने कितना सीखा है, बोलने की क्षमता कितनी है, बोलने में झिझक रहे हैं, शर्मा रहे हैं, या किसी की बात आप सुने बिना उसको बीच में काट दे रहे हैं, तो ये कम्युनिकेशन भी चेक किया जाता है। तीसरी चीज ये है कि अगर आप उस इंटरव्यू के लिए आए हैं तो कंपनी के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, आपको वहाँ पर क्या करना है थोड़ा सा हिंट होना ही चाहिए काम को लेके, कंपनी मार्केट में क्या करती है, उसके कौन कौन से प्रोडक्ट हैं, ये आपको पता होना चाहिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है किसी भी फ्रेशर्स के इंटरव्यू के लिए, किसी भी लाइन में जा रहे हैं और खास तौर से सेल्स में जा रहे हैं तो, तो ये चीज आप ध्यान रखिए। पोलाइटली बोलना है, कम्युनिकेशन पे ज्यादा ध्यान दीजिए कि कंपनी में किस तरीके का कम्युनिकेशन चलता है। आप ज्यादा हाइपर तो नहीं होते हैं, आप ज्यादा सुस्त तो नहीं है, आप ज्यादा ढीले तो नहीं है, क्योंकि वो मैनेजर आपको इसलिए हायर कर रहा है कि ट्रेनिंग तो वो देंगे जो आपको करना है, लेकिन कम्युनिकेशन को एक दिन में नहीं सिखाया जा सकता, ड्रेसिंग स्टाइल को एक दिन में नहीं ठीक किया जा सकता। अगर पहले से ही कम्युनिकेशन, ड्रेसिंग स्टाइल, पर्सनैलिटी ठीक है तो हम उसको बेचने की ट्रेनिंग दे सकते हैं कि भाई ये क्रेडिट कार्ड है, इसमें ये खूबी है, रट लो, लिख लो और इसको जाके ऐसे बोलना है, उसकी ट्रेनिंग दे देंगे। कोई प्रोडक्ट है, कोई डिस्ट्रीब्यूटर बनाना है, उसकी ट्रेनिंग दे देंगे, उसको रटवा भी देंगे, लेकिन पर्सनैलिटी को, कम्युनिकेशन को ठीक नहीं किया जा सकता। तो ये मैं बताता हूँ, जितने भी इंटरव्यू देने आते हैं उसमें से 99% लोग यहाँ बहुत गड़बड़ी करते हैं। पहले तो वो ये आते हैं कि हमारी कोई जॉब नहीं है, पैसों की बहुत तंगी है, जैसे जैसे जॉब आ जाएगी सर हम ये पर्सनैलिटी सब ठीक कर लेंगे।
बहुत सारे का ये जवाब होता है या मन में उनके ये ख्याल होते हैं। आप कंपनी में जा रहे हैं ना तो कंपनी वाले को आपसे कोई मतलब नहीं है। कंपनी के पास हज़ार चॉइस हैं। अगर केवल आप दुनिया में एक चॉइस होते तो वो आपको फटे कपड़ों में भी रख लेते कि ठीक है, अगले महीने की इसकी सैलरी आएगी तो इसके कपड़े सिलवा देंगे। लेकिन आज कंपटीशन का दौर है, आपसे अच्छे हज़ार लोग हैं तो वो आपकी गरीबी को क्यों सुनेंगे? उनको तो तुरंत तुरंत फास्ट लड़का चाहिए। तो ये अपने मन से निकाल दीजिए कि हमारे पास पैसे नहीं है, हम बहुत गरीब हैं। ड्रेस सिलवा लीजिए इंटरव्यू के लिए स्पेशल, और उसको केवल इंटरव्यू में पहनिए, जूते को इंटरव्यू में पहनिए, तब देखिए आपका सिलेक्शन कैसे नहीं होता है। फ्रेशर्स साल दस साल दो चार साल ऐसी ही गड़बड़ी करते हैं, और जब वो तीन चार साल धक्के खा के खुद से सीखते हैं फिर जाके वो चीजें सही होती हैं। और बहुत सारे लोग पहले से ही सही करके आते हैं, इसीलिए उनकी पहली जॉब ही अच्छी लग जाती है, भले कम पैसे की लगे लेकिन जल्दी लग जाती है। जल्दी कहीं भी जॉब लगती है तो आपको सीखने को जल्दी मिलता है, आपका एक्सपीरियंस गेन होता है, एक्सपीरियंस बढ़ता है और पैसे भी अर्निंग आने लगती है, तो उससे भी कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। तो ये आप ख्याल रखिए, मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है कि लड़के यही गलती करते हैं, और खास तौर से वो ये सोचते हैं कि सात हजार रुपए की, दस हजार रुपए की, बारह हजार रुपए की ही तो जॉब है, मैं क्यों हजार रुपए की ड्रेसिंग करूँ, क्यों हजार रुपए के जूते पहनूं। अरे इंटरव्यू के लिए जूते खरीद लीजिए एक बार हजार रुपए के, अपनी ड्रेस पे खर्चा कर लीजिए, टाई पे खर्चा कर लीजिए, बेल्ट पे खर्चा कर लीजिए एक बार, उसको केवल इंटरव्यू में पहनिए। एक बार खर्चा करेंगे तीन साल चलेगा कम से कम, तो इतना आप कर सकते हैं। ये शुरुआती तैयारी होती है और बहुत सारे लोग यहीं फेल हो जाते हैं।